बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल paper hacker में। मैं सूरज राज और आज वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 2nd semester में है और sociology का paper की बात करेंगे। एक है political sociology. जी हाँ, ये ज़्यादातर जो कुछ यूनिवर्सिटी ने एक अलग से अपना एक कोर्स रखा है और बहुत सारे छात्रों का मेरे पास कॉल आ रहा था कि सर ये बताइए कल हाल ही में हमारा paper होने वाला है 2022 में, आप किस तरीके से 85% प्लस ला सकते हैं बताइए, आपने इस क्वेश्चन को नहीं बनाया। बहुत सारे कॉल आए थे मेरे पास में और उनके बहुत अलग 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 सबके विचार थे। तो मैंने कहा कोई बात नहीं है, चिंता ना करिए, मैं कहीं भी किसी जगह बैठा हूँ, आपको डरने की जरूरत नहीं है। paper hacker मतलब छोटी मोटी नी से नहीं बनाया, ठीक है ना, तो एक बहुत बड़ा फील्ड घेर कर हमने अपनी नी को रखा है, ठीक है ना। तो paper hacker नहीं, इतनी छोटी नहीं जो आपको मतलब कि आ, कोई इंसान इसका वॉइस paper नहीं छापेगा या नोट्स नहीं छापेगा तो हम उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे, या हमें कोई बुक नहीं मिलेगी तो उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे। ऐसा कुछ नहीं है। हम हर हर कह सकते हैं हर किताब हर बुक का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको देखना है। अब आपको पढ़ना क्या है, आपने बुक नोट्स गेस paper यदि ले रखा है, देखिए मेरे पास जो था मैंने आपको बना दिया और आपको यही क्वेश्चन याद करने हैं अच्छे तरीके से। क्या करना है ध्यान से देखना, इसके आ सकता है एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा इसके ही आधार पर बनाकर तो आपसे पूछ सकता है, लेकिन इससे बाहर आपसे कुछ नहीं पूछेगा। ध्यान से देखिए, ये है political sociology और ये ज्यादातर मेरठ यूनिवर्सिटी है जो सीसीएस में चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, उसमें ये अलग से उन्होंने सब्जेक्ट को रखा है, ठीक है। वैसे पॉलिटी बहुत सारी यूनिवर्सिटी में अलग अलग चल रही है, sociology जो चल रही है अलग अलग है। ये sociology का paper है जिसे कहते हैं political sociology. ध्यान से पढ़ लेना। पहला तो आपको यही पढ़ना होगा कि political sociology है क्या, राजनीतिक राज समाजशास्त्र क्या है। पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि पॉलिटिक जो political sociology है उसकी परिभाषा क्या है, पहले आपको यह देखना है। उसके उसके क्या करना है, अर्थ, अर्थ का मतलब है उसकी परिभाषा, ठीक है, वो देखना है। उसके महत्व और उसके उद्देश्य क्या है, उद्देश्य के बारे में आप जानना है, मतलब ये क्यों आई है, इसका क्या उद्देश्य है यार हमारी लाइफ में, मतलब हमारे जीवन में कुछ ना कुछ राजनीतिक जो समाजशास्त्र है उसका कुछ ना कुछ तो उद्देश्य होगा हमारी लाइफ में आने के लिए, वो आपको याद करना है, ठीक है। याद रखना, महत्व, अर्थ, उद्देश्य के बारे में पढ़ लेना, उसकी परिभाषा पढ़ लेना। अब यही बात आपसे पूछता है कि जो राजनीति समाजशास्त्र है, जिसे हम सिंपल तरीके से political sociology बोलते हैं, इनकी जो बुनियादी अवधारणाएं हैं, मतलब कि बुनियादी उनका जन्म जहां से जो हुआ है ना राजनीतिक समाजशास्त्र का, उसकी क्या बोला है, अवधारणाएं देखनी है, ठीक है। अवधारणाएं क्या है, जैसे कि उन जैसे कि अवधारणाओं का मतलब क्या कह सकते हैं, उसका अधिकार क्या है, मतलब क्या अधिकार है राजनीतिक जो राजनीति समाजशास्त्र है उसका अधिकार क्या है, उनकी क्या शक्तियां हैं, शक्तियों के बारे में देखना है, शक्तियां क्या हैं इन लोगों की, मतलब कि राज जो political sociology है इसकी शक्ति क्या है, पावर क्या है, ये आपको बताना है, पावर के बारे में याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजनीतिक दल क्या होते हैं। तो आप तो राजनीतिक दल जो देख रहे हैं, राजनीतिक दल आपको क्या राजनीतिक दल, अरे यार मोदी का एक दल है, बीजेपी अलग है, कांग्रेस अलग है, ये दल के अंतर्गत रखे जाते हैं, तो ये क्या है वो आपको देखना है। राजनीतिक, यहां बोला राजनीतिक।
लामबंदी क्या होता है आप इसको याद करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में चुनाव आयोग की भूमिका। अब आपको देखने को मिलता है राजनीतिक, अब राजनीति में क्या होता है, जब आप चुनाव होते हैं तो चुनाव आयोग किस तरीके से चुनाव करवाता है, इन दलों की, राजनीतिक दलों की किस तरीके से चुनाव कराता है, उनकी चुनाव आयोग की भूमिका क्या है और वो किस तरीके से चुनाव कराता है, उस प्रक्रिया को आपको याद कर लेना है। उस चुनाव आयोग की प्रक्रिया क्या है, किस तरीके से वो चुनाव कराता है, ये आपको देखना है। उसके बाद में है समाज में शक्ति के वितरण के जो संभ्रांत सिद्धांत है, उन सिद्धांतों के बारे में याद कर लेना है आपको कि कौन कौन से सिद्धांत है, किसके द्वारा दिए गए, किसको याद करें। तो एक पढ़ना है आपको जो मॉस्का, एक था मॉस्का के द्वारा समाज में शक्ति के वितरण का सिद्धांत दिया गया था, एक दिया गया था डब्ल्यू सी डब्ल्यू मिल्स के द्वारा। इन दो के बारे में पढ़ लेना, काम हो जाएगा, बाकी छोड़ दो, ठीक है। इन दो के सिद्धांत दिए थे, उस सिद्धांत को पढ़ लेना। एक होता है दबाव समूह, एक होता है हित समूह। हित मतलब कि लोगों के हित के बारे में सोचता है। एक होता है दबाव समूह, जो लोगों को क्या है, दबाव डालता है, ठीक है। तो इन दोनों में अंतर आपको देख लेना है, क्या अंतर है इनकी परिभाषाओं के बारे में। राजनीतिक महत्व क्या होते हैं, मतलब अगर राजनीतिक के महत्व आपको बताना है, एक राजनीति है और राजनीतिक लोगों के क्या महत्व है वो आपको देखना है। एक आपने देखा होगा, एक बहुत ज्यादा ओपिनियन की बात करते हैं, जैसे पब्लिश ओपिनियन बोलते हैं। पब्लिश ओपिनियन क्या होता है, अब मीडिया के अंतर्गत रखा जाएगा ये। मीडिया क्या है, पब्लिश मतलब लोगों की जो होती है, लोगों के बीच, जनताओं के बीच की जो ओपिनियन होता है, मतलब क्या उनकी बातें हैं जो ओपन किया जाए, तो उन ओपिनियन के बारे में आपको टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मीडिया की भूमिका क्या रहती है, मीडिया की भूमिका क्या है, आर्टिकल, आर्टिकल आपको पता होगा, आर्टिकल 19 में बोला गया है मीडिया को एक स्वतंत्रता दी गई है, वो कहीं भी जाकर कुछ भी एनीवे किसी की जानकारी ले सकता है, ये अधिकार है, ठीक है, उसका एक मौलिक अधिकार दिया गया है मीडिया को। तो वो चीज आपको देख लेनी है, मीडिया की भूमिका क्या होती है और पब्लिक ओपिनियन के ऊपर टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो ये मीडिया के अंतर्गत ही आएगा। पब्लिक ओपिनियन कौन देता है, भाई मीडिया देती है, तो उसके बारे में आपको देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में राजनीतिक प्रक्रिया। आप देखो भारत में राजनीतिक जो राजनीतिक प्रक्रिया चल रही है, जैसे कौन कौन सी, आप कहोगे जाति के आधार पर भैया प्रक्रिया चल रही है, कुछ लोग जाति के आधार पर वोट मांगते हैं, भैया ऐसा कुछ कहते हैं ना कि भैया उसने पता है मोदी जी ने ऐसा कर दिया, कुछ कांग्रेस वाले ऐसे कहते हैं, मोदी जी उनको कहते हैं, कोई उनको कहता है, तो ये क्या है धर्म के आधार पर, ठीक है, कुछ प्रक्रियाएँ चल रही है। वही आप धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, इन दोनों के बारे में उनकी भूमिका याद कर लेना, काम हो जाएगा। वही नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, और आपने मुझे बताया आपने सब कुछ ये क्वेश्चन पढ़ रखा होगा क्योंकि कल में आपका पेपर है या कुछ छात्रों का 7 तारीख को भी पेपर है, तो अलग अलग पेपर डिवाइड है, ठीक है। तो लेकिन आएगा यही, पढ़ के जाना अच्छे तरीके से। ये अगर है भारतीय राजनीति के क्षेत्रवाद की भूमिका, आप क्षेत्रवाद की भूमिका के बारे में देख लेना कि भारतीय राजनीति है उसके क्षेत्रवाद की भूमिका रहे, किस क्षेत्र में कौन सी भूमिका है, कौन सी वो उन्होंने राजनीति फैलाई है, उसकी भूमिका के बारे में देख लेना है। तो ये थे 2022 में आने वाले प्रश्न।
जी हाँ, इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस ला सकते हैं। सारे क्वेश्चन यहीं से फंसेंगे। हो सकता है क्वेश्चन को पूछने का तरीका कुछ और हो, लेकिन उनका जो आंसर होगा वो इन क्वेश्चन के ही अंदर से ही आंसर आपको देना है, बाकी कहीं से और देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।